हाँ भै इंडिया वालो वै गली के गुंडो और बताओ कैसा लग रहा है भै भै भैया मजा तो तुमको आ गया होगा हमने तो पहले ही कहा था हमारी टीम तगड़ा खेलेगी दूसरे मुकाबले में तुमको धुआधार पेलेगी भै भै भैया और बताओ कैसा लग रहा है कैस इसी लगी हमारी टीम की जी यही है हमारी टीम की बहुत पुरानी रीत पहला मैच जान बूच के हारते हैं और दूसरे मैच में दुसमन टीम को लगातार मारते हैं समझी अब दरोगा जी यार भाई देखो ऐसा है गली के गुंडे हम ना हैं गली के गुंडे हो तुम लोग सम दूसरे मैच में हम जानबूच के हार गे अगर हम चाहते तो भी आज भी तुम्हारी टीम का भूत बना देते समझे पैसे तो तुमने देख आई होगा हमारी टीम के कितना तगड़ा जलवा है वाल्ड कप के फाइनल में तुमको कैसा पानी पे लाया था अब यह सूर्या की पूर्या जानबूच के दूसरा में चाहरते हैं और तीसरे मैच में सामने वाले छपरियों को दुआधार मारते हैं समझे अब इंडिया वालों बगवास करने के अलावा तुमने सीखाई क्या है वा भाईया हम तो यह कहते हैं बाते छोडो पुरानी अब लिखेंगे हम न हालत बेगड़ जाएगी तुम्हारी नाम है हमारा एडिन मारक राम और हम बिगाड़ देता हूँ अच्छे अच्छो के बने बनाए काम भाईया तगड़ाई खेलते हैं अफरीका नहीं कह दे जल्वा जलाल कर देंगे और तुम लोगों का पिशवाला लाल कर देंगे तुम जीत गए जो बकवास पर करे जा रहे हो हम तो यह कहते भईया तुम्हारे यहां पे खेल कर सीरिक जीतेंगे और अपने यहां का लट्थ गार देंगे और तीसरे मैच में देखना हम अकेले ही तुम्हारे सभी खिलाड़ियों का पजामा फार देंगे समझी बागी श अगले मेच में पूरे दस शक्के फिर मारंगे और अगले मेच में अफरीकी गेंदबाजों का हम अकेले भूत उतारंगे पानी पिला देंगे इनको खड़े-खड़े क्योंकि संजु ने हमेशा मैच जिताए हैं बड़े-बड़े इनको तो ऐसा कर देंगे दुनिया उठ पटांगा इनको पिला देंगे कूट-कूट के भांगा पै तगड़ाई कांड करेंगे देखना तुम हमारे जलवा मान गए गुरू संजु भाई लेकिन यो तो लोली हो गए इसमें क्या कहें यह जपरी दरोगा मानता नहीं देख रहे हो इसकी बाते आगी दरोगा अगले मैच में खतब कर देंगे तुम्हारे हम सारे के सारे रोगा समझें